विपक्ष कैद, हसीना समर्थक ही आपस में लड़ रहे, जीते कोई भी सत्ता इन्हीं के हाथ में होगी। सियासत के उन्मादी माहौल के लिए बदनाम बांग्लादेश के चुनाव में हिंसा की चर्चा बेशक कम है, लेकिन लोक लेकिन लोकतंत्र खामोश है, या यूँ कहे कि खामोश कर दिया गया है। वजह कई हैं दोस्तों, लेकिन पहले बात करते हैं सरकारी दमन की। पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया की बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी और सहयोगी दलों के अट्ठाईस हजार नेता कार्यकर्ता तीन महीने में जेलों में ठूस दिए गए हैं। तीन महीने के अंदर जेलों में ठूस दिया गया है। बीएनपी समेत चौदह पार्टियों ने यह कहते हुए चुनाव का बहिष्कार कर रखा है कि पहले केयर टेकर सरकार बने, ठीक वैसे ही जैसे उन्नीस सौ छियानवे में शेख हसीना केयर टेकर सरकार न बनाने पर चुनाव से हट गई थी। हालाँकि इस बार pm sheikh hasina ऐसे नहीं चाहती। दूसरी ओर बीएनपी अब वोटिंग ही नहीं होने देना चाहती। लोग सात जनवरी को वोट न डालें, इसके लिए कैंपेन चल रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि ढाका के सियासी गलियारे में यह ओपन सीक्रेट बाहर आने लगा है कि चुनाव जैसा दिखने वाला यह चुनाव छिहत्तर साल की पीएम हसीना का चेस बोर्ड है। यह दोनों तरफ मोहरे भी उनकी हैं। तीन सौ में दो सौ अट्ठानवे सीटों पर हसीना समर्थक कैंडिडेट, जातीय पार्टी की भूमिका और भी चौंकाने वाली। अब समझते हैं कि यह चुनाव वन वुमेन शो कैसे बन गया है। कुल 300 सीटें हैं दोस्तों। 2018 में नौ दो सौ नब्बे सीटें थी। 2018 में 290 सीटें तीन पार्टियों ने जीती थी, अवामी लीग, बीएनपी और जातीय पार्टी। बीएनपी इस बार नहीं लड़ रही है। सत्ताधारी अवामी लीग दो सौ अट्ठानवे सीटों पर लड़ रही है। उसके ही एक सौ पचासी नेता बतौर आज़ादी उम्मीदवार मैदान में हैं। एक अवामी लीग नेता ने बताया है कि नब्बे सीटों पर ये उम्मीदवार भारी हैं। ये खुद को हसीना का वफादार बताते हैं। ऐसे में लोग मानने लगे हैं कि जीते कोई भी सत्ता का कंट्रोल हसीना के पास ही रहेगा, क्योंकि करीब 220 सीटों पर पहले, दूसरे और तीसरे नंबर का कैंडिडेट हसीना समर्थक ही है।
तीसरी पार्टी जापा की भूमिका तो और भी चौंकाने वाली है। यह पहले अवामी लीग से गठबंधन करने वाली थी, फिर 16 दिसंबर को अकेले लड़ने का ऐलान कर दिया। लेकिन इसके बड़े नेता रैलियों में खुद को अवामी लीग से जुड़ा हुआ बता रहे हैं। गठबंधन न होने पर जापा ने जापा के संयुक्त सचिव मुजीबुल हक चुनू कहते हैं, हमें चुनाव के बाद गठबंधन में सरकार बनाने से परहेज नहीं है।